नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, जूनियर शिक्षक भर्ती आ चुकी है और इससे संबंधित अब छात्रों के प्रश्न भी बहुत सारे उठने लगे हैं कि आखिर पेपर का पैटर्न क्या होगा, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। छात्र अक्सर ये पूछते हुए दिख रहे हैं कि मेरे ग्रेजुएशन में ये ये विषय थे तो क्या मैं एलिजिबल हूँ या नहीं हूँ, अगर एलिजिबल हूँ तो किस कैटेगरी में मुझे अप्लाई करना है, भाषा विषय में किस तरह से अप्लाई करना है और भाषा विषय में कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं। तो आपके इन सभी प्रश्नों का जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा। वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह की अपडेट आपको समय पर मिलती रहे और इसके साथ-साथ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अब दोस्तों सब कुछ इसी लेटर में क्लियर है, बस केवल समझने की बात है। तो आइए आपको मैं समझा देता हूँ इसमें कि किस तरह से क्या-क्या होगा। तो सबसे पहले देख लीजिए कि एक सामान्य ज्ञान का प्रश्न पत्र होगा। पहला प्रश्न पत्र मान लीजिए ये सामान्य ज्ञान का होगा, जो कि 50 नंबर का होगा, 50 प्रश्नों का होगा। ये सबके लिए है, चाहे आप प्रधानाचार्य के पद के पर हों या फिर किसी विषय के लिए भर रहे हैं। तो इसकी बात खत्म करते हैं। सामान्य ज्ञान के इसमें प्रश्न होंगे। और दूसरा प्रश्न पत्र जो होगा वो 100 अंकों का होगा, उसमें खंड बने हुए हैं, तो उन खंडों पर बात करते हैं अब आगे। अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो अन्य खंड होंगे उसमें विषय लिखे हुए हैं आपके, उन विषयों के ऊपर बात करते हैं कि आखिर कौन-कौन से विषय इसमें आएंगे। तो आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है भाषा। ए, ए, पहला ग्रुप जो है वो भाषा का है। भाषा में तीन भाषाएं हैं, हिंदी, इंग्लिश और उर्दू, ये तीन भाषाएं हैं, ठीक है। आप इसको चुन सकते हैं। अगर आप हिंदी के शिक्षक बन-, हिंदी विषय के शिक्षक बनना चाहते हैं तो आप इसको चुन सकते हैं। अंग्रेजी विषय के शिक्षक बनना चाहते हैं तो आप इसको चुन सकते हैं। उर्दू विषय के शिक्षक बनना चाहते हैं तो आप इसको चुन सकते हैं। जो दूसरा है वो है सामाजिक विज्ञान, एसएसटी जिसको बोलते हैं, सोशल स्टडीज़। अगर आप इतिहास भूगोल के शिक्षक बनना चाहते हैं तो आप इसको चुन सकते हैं, ठीक है। अगर आप तीसरा, तीसरा जो ग्रुप है उसमें अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो ये है विज्ञान एवं गणित, यह है साइंस और मैथ, चौथा है मैथ। आपको इसमें से एक चुनना पड़ेगा। तो संस्क-, आपका हो गया भाषा, सामान्य अध्ययन तथा विज्ञान एवं गणित में से किसी एक खंड का अभ्यर्थी को चयन करना होगा। तो यहाँ पे अब आपको हम बता दें कि जो यहाँ पे लिखा हुआ है उसके हिसाब से यहाँ पे देखिए विज्ञान एवं गणित लिखा हुआ है ना, मैं थोड़ा सा और क्लियर कर देना चाहता हूँ आपको। यहाँ पे देखिए जूम करके मैं दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे लिखी देखिए लिखा हुआ भाषा में संस्कृत, हिंदी और अंग्रेजी होगा। और ये भाषा कहाँ से आया है? एक ग्रुप बना है भाषा का जिसमें संस्कृत, हिंदी और अंग्रेजी हो गया। दूसरा ग्रुप सामान्य अध्ययन का है। तीसरा ग्रुप विज्ञान एवं गणित का है। देख रहे हैं आप यहाँ पे देखिए भाषा के बाद कॉमा लगा है, सामान्य अध्ययन के बाद तथा लिखा हुआ है और विज्ञान एवं गणित एक साथ है यहाँ पे। तो तीन ही ग्रुप है आपके, भाषा, सामान्य अध्ययन, विज्ञान एवं गणित। तो भाषा में अगर आप हिंदी, अंग्रेजी और उर्दू में से किसी एक भाषा में आप जो है स्नातक हैं, ग्रेजुएशन आपने किया है, तो आप भाषा में अप्लाई करेंगे, भाषा को चुनेंगे। और सामान्य अध्ययन अगर आपने बीए किया हुआ है, हिस्ट्री या ज्योग्राफी कोई एक सब्जेक्ट रहा है या दोनों आपके पास रहे हैं, तो आप इसमें सामान्य अध्ययन में अप्लाई करेंगे। और गणित एवं विज्ञान अगर आपने बीएससी की है, बीएससी अगर आपने बायोलॉजी से की है या बीएससी आपने मैथमेटिक्स से की है, तो दोनों तरह की बीएससी में से अगर आपने किसी भी तरह की बीएससी की है तो आप विज्ञान एवं गणित में अप्लाई करेंगे। विज्ञान और गणित दोनों अलग-अलग नहीं है, विज्ञान और गणित दोनों मिला के आपके 100 प्रश्न बनेंगे। तो जो 100 प्रश्न बनेंगे वो कहाँ से आएंगे, उसमें क्या रहेगा? उसमें रहेगा zoology, botany, physics, chemistry, maths, ये सब के क्वेश्चंस इसमें आएंगे इस ग्रुप में। और जो ये सामान्य अध्ययन का ग्रुप है उसमें हिस्ट्री ज्योग्राफी के क्वेश्चन रहेंगे। आइए आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग और दिखा देते हैं, थोड़ा सा और यहाँ से आपकी क्लियरिटी आ जाएगी। जब आप सामान्य अध्ययन की बात करते हैं तो देखिए सामान्य अध्ययन में क्या पूछा जा रहा है आपसे, इतिहास। आपने इतिहास पढ़ा हुआ है तो आप इतिहास से सामान्य अध्ययन में भर सकते हैं। और आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पे भूगोल, भूगोल आपने पढ़ा है तो इसमें भर सकते हैं। सामान्य अध्ययन की बात कर रहा हूँ ये, ठीक है। और इसके बाद देखिए खंड गा जो बना हुआ है यहाँ पे, खंड गा में आपका गणित दिया हुआ है, गणित में ये सारा सिलेबस पूरा दिया हुआ है और इसके साथ साथ विज्ञान भी इसमें दिया है। खंड गा में ही गणित और विज्ञान दोनों है, तो आपको खंड गा में आपको गणित और विज्ञान दोनों पढ़ना है। और जो प्रधानाध्यापक के पद पर अप्लाई करेंगे उनको एक पेपर और देना होगा, ये तो आपको मालूम ही है। तो इस तरह से अब आपकी क्या क्वालिफिकेशन के हिसाब से आप किस में अप्लाई करेंगे। जैसे कुछ छात्राओं ने पूछा कि मैंने शिक्षा शास्त्र और होम साइंस से प्लस हिंदी मेरा सब्जेक्ट है। देखिए एग्जाम्पल देखिए, हिंदी, एजुकेशन, होम साइंस, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं, आप भाषा में अप्लाई कीजिए, हिंदी की आप टीचर बनिए। हिंदी नहीं है आपके पास, यहाँ पे इंग्लिश है तो आप इंग्लिश की टीचर बन जाइए। हिस्ट्री है आपके पास तो आप सामाजिक अध्ययन में अप्लाई कर पाएंगी। तो इसी तरह से कुछ छात्र पूछते हैं कि मैंने बीएससी मैथमेटिक्स में की है, हम क्या करें? तो आप साइंस के टीचर बनेंगे, आपको साइंस वाले ग्रुप गा में अप्लाई करना है। कुछ स्टूडेंट के पास जियोग्राफी उन्होंने किया हुआ है और बाकी दो विषय उनके कोई और हैं, तो भैया आपको अप्लाई करना है किसमें? सामान्य अध्ययन में। और समय बहुत ही कम बचा हुआ है आपके पास, तैयारी आज से अभी से इसी समय से शुरू कर देनी है। सिलेबस भी थोड़ा सा अच्छा खासा इसका सिलेबस है, कोई आसान सिलेबस नहीं है, समय बहुत कम है। अगर ये परीक्षा अपने टाइम पे हो गई तो सिलेक्शन केवल उसी का होगा जो आज से लग जाएगा। और आप लोगों की सुविधा के लिए जो यहाँ पे 50 प्रश्न दिए गए हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। इनको मतलब भूल मत जाइएगा कि जो 50 प्रश्न जीके के दिए गए हैं, प्रथम प्रश्न पत्र के जो 50 प्रश्न आ रहे हैं सामान्य ज्ञान के, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और ये थोड़ा सा जो सामा इसमें सामान्य अध्ययन वाला ग्रुप लेंगे, यानी कि सामान्य अध्ययन वाला ग्रुप जो लेंगे एसएसटी वाला, उनके लिए जीके की पढ़ाई उनकी उसके साथ साथ लगभग हो जाएगी। तो हम अपने मोबाइल एप्लीकेशन पे जो ऑनलाइन क्लास शुरू करने जा रहे हैं वो सबसे पहले सामान्य अध्ययन की शुरू करेंगे और उसके बाद विषयों की क्लास शुरू करेंगे। तो अगर आपने हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर लीजिए, CP smart classes Google Play Store पर सर्च कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये तो हो गई Paid Class की बात, बाकी आप मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे तो इस परीक्षा संबंधित आपको बहुत सारा स्टडी मटेरियल भी वहाँ पे पीडीएफ के फॉर्म में, डेली क्विज के फॉर्म में वहाँ पर मिलेगा, जो इस परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी होगा। तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी। अगर आपके मन में अभी भी कोई जानकारी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। आप सभी के प्रश्नों को कंपाइल करके मैं दूसरा वीडियो बना दूंगा, जिससे कि आपकी जो सारी आपके प्रश्न हैं, जो माइंड में आपके प्रश्न घूम रहे हैं, उन सबका समाधान हो सकता है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। धन्यवाद।